हेलो एवरीवन, सब कैसे हैं? Welcome back to my channel. आप अगर नए हैं तो please subscribe to my channel. आज मैं बंगाली का फेमस पाटाली गुड़ का संदेश का रेसिपी आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ। इधर पे मैं homo milk one gallon homo milk ली हूँ संदेश बनाने के लिए और इसमें paneer बनाने के लिए मैं one fourth cup apple cider vinegar use करूँगी। मिल्क दो तीन बार बॉयल होने के बाद डायरेक्ट मैं वन फोर्थ कप विनीगर डाल दूँगी और साथ ही मैं स्टोव भी बंद कर दूँगी। उसके बाद मैं स्पैचुला, लकड़ी का स्पैचुला के साथ ही इस तरह के घुमाते रहूँगी जब तक ना paneer और पानी अलग ना हो जाए। अलग होने के बाद, paneer अलग होने के बाद मैं एक छलनी में पानी, कपड़े रखकर उसमें जितना सारा paneer है उसको रख लूँगी और paneer सेपरेट होने के बाद ठंडे पानी से मैं बहुत अच्छे तरह से धो लूँगी ताकि विनीगर का जो स्मेल है वो निकल जाए। Paneer अच्छे तरह से निकलने के बाद मैं इस तरह से एक बोर्ड में paneer को अच्छे तरह से हाथ में मसल कर ये एक you know paneer में जितना गुठली जैसा होता है वो वो इस तरह से हाथ से मसलने में वो एक स्मूथ पेस्ट जैसा बन जाती है और इसमें देखिए इस तरह है और बहुत अच्छा हो जाता है जब संदेश बनाते हैं। अब paneer को मैंने एक पॉट में ट्रांसफ़र कर ली हूँ और स्टोव हाई हीट में रखी रखी हूँ। इसमें ये paneer के अंदर में जितना पानी है वो पानी you know पानी ख़त्म हो जाए paneer से। उसके बाद मैंने ये Pathaly gur, ये Pathaly gur या Plum jaggery कोई भी इंडियन ग्रॉसरी स्टोर में इजीली अवेलेबल है। और मैं इसमें वन गैलन में जितना paneer निकला उसमें मैं 250 ग्राम्स jaggery ऐड की हूँ। ये टोटली आपके ऊपर में है। आप अगर ज़्यादा मीठा पसंद करते हैं आप और ज़्यादा ऐड करें गुड़, या कम मीठा पसंद करते हैं तो लेस ऐड करें। ये उसके बाद मैंने सिर्फ you know एक मिनट ही, जब तक एक या दो मिनट गुड़ जब मेल्ट हो जाएगी उसके बाद मैं food processor में अच्छे तरह से blend कर लूँगी। Blend होने के बाद मैं फिर से स्टोव में सेम पैन में मैं एक दो मिनट करने के बाद फिर दोबारा food processor में मैं blend करूँगी। अब ये जो सेकेंड टाइम मैं blend की बहुत अच्छे से ये जो paneer बहुत अच्छे से स्मूथ हो गई है, लेकिन मुझे अभी भी थोड़ा सा पानी लग रहा है तो और एक मिनट मीडियम हीट में ये पूरा मीडियम हीट में ही काम करना है। हाई हीट में करने से ये बर्न हो सकती है। अब देखिए फाइनली ये पूरा जो paneer एक mold जैसे आटा आटा गूंदने की तरह सब इकट्ठा हो रहा है। इसका मतलब आपका एकदम पक्का sondesh का जो पाक बोलते हैं वो तैयार हो गया है। अब मैं स्टोव बंद करके एक थाली में वो sondesh निकाल लूँगी। फाइनली मुझे sondesh का shape देना है, उसके बाद ही सब ख़त्म, सब अच्छे से बन गया है। मेरे पास ये sondesh बनाने का जो बंगाली में इसको छाप बोलते हैं, ये छाप है। शायद आप लोग के पास नहीं है तो कोई बात नहीं, मुझे ये छाप you know पहले नहीं था मेरे पास।
इसके ऊपर में ऐसे करने के बाद
ये मेरी सासू माँ की है जो मेरा जेठ जी मुझे दिया है। इसके पहले मुझे जब ये नहीं था तो मैंने क्या करती थी, एक छोटा लड्डू sondesh का लड्डू बनाती थी और उसके ऊपर में फॉर्क देके फॉर्क के shape में बना लेती थी।
इसमें पानी भी करना है।
अगर आपके पास ये कुकी का कटर का भी कोई अगर shape है वो उससे भी आप बना सकते हैं। और मेरे पास ये shape है, मुझे ये पत्ती वाला सबसे पसंद है, प्यारा है। मैं जब भी sondesh बनाती हूँ इसी को यूज़ करती हूँ। लेकिन अरमानी अरमानी को जब वो उसको मैं बोलती हूँ ये sondesh का sondesh का shape देने के लिए, वो हमेशा ये सर्कल वाला यूज़ करता है, उसका वो पसंद है।
ठाकुर का बना रहा है।
देखिए अरमानी कितना प्यार से बना रहा है।
Hmm.
गुड, बहुत अच्छा बना।
Wait, which one was it?
Finally पूरा sondesh तैयार है। मैं घर पे पसंद करती हूँ इस तरह का मिठाई बनाने के लिए, क्योंकि मैं जब भी बनाती हूँ बहुत प्यार से बनाती हूँ। लेकिन इधर पे स्टोर में भी मिलता है और पता नहीं स्टोर में किस तरह से कौन कैसा बनाते हैं, तो मैं ज़्यादातर कोशिश करती हूँ घर पे ही बनाऊँ। और अरमानी को भी इनकरेज करती हूँ, मैं जब बनाती हूँ इस तरह का खाना वो भी मेरे सामने में ही खड़ा होकर देखे किस तरह से खाना बनता है, इंडियन खाना बनता है। I hope आप लोग भी बनाएंगे कभी। और please subscribe to my channel and bye for now.